हेलो नॉलेज के दीवानों, स्वागत है आपका PHYSICS FAME चैनल पर। और आज हम सीबीएसई बोर्ड के ट्वेल्थ क्लास के फिजिक्स के पेपर का सॉल्यूशन लेकर आए हैं और मुझे उम्मीद है कि आप सब बहुत अच्छा पेपर कर कर आए हैं। कमेंट्स आ रहे हैं कि सर हमारा बहुत अच्छा पेपर गया, बहुत बहुत आपको बधाइयाँ, कॉन्ग्रेचुलेशन। और इस सेशन में हम अपने एमसीक्यूज़ को देखेंगे, फिर आगे देखेंगे। तो अभी आप तीनों सेट जो मेरे पास में पेपर है उसका कोड सीरीज़ ये है, उसका कोड ये है और सेट वन है, ठीक है, सेट टू भी है और सेट थ्री भी है। तीनों सेट का सॉल्यूशन मैं आज आपको बताने वाला हूं, आप मेरे साथ में बने रहें। और सबके लिए बहुत बहुत बधाई, आपका पेपर बहुत अच्छा गया है। पेपर मॉडरेट पेपर था, ना ज़्यादा टिपिकल था ना ज़्यादा इजी था, लेकिन मॉडरेट पेपर था, ठीक है। आइए चलिए शुरू करते हैं। सेट वन का क्वेश्चन नंबर वन लेते हैं हम, सेक्शन ए का। देखिए मैंने यहाँ पर आपको लिख दिया है, ये मेरे पास में पेपर है, जो हमारे जोन का पेपर है वो ये है, ठीक है। इसमें सेक्शन ए पर हम डिस्कस कर रहे हैं पहले सेक्शन ए, और सेक्शन ए भी कौन से वाले सेट का, सेट वन का। तो सब पहला क्वेश्चन है, the magnitude of the electric field due to a point charge, point charge object at a distance four metre is nine newton per coulomb. यानी कि हमारे पास में एक पॉइंट चार्ज है, उसे हम क्यू मान लेते हैं, और इससे कितनी डिस्टेंस पर, इससे फोर मीटर की डिस्टेंस पर जो इलेक्ट्रिक फील्ड गिवन है वो आपको नाइन न्यूटन पर कूलाम गिवन है, राइट। अब ये अगले ही लाइन में कह रहे हैं from the same charge, charge का मैग्नीट्यूड हमें सेम रखना है, चार्ज का मैग्नीट्यूड हमें सेम रखना है। From the same charge the electric field of magnitude sixteen newton per coulomb will be at a distance. यानी कि इलेक्ट्रिक फील्ड जो हमें मिलेगा, ये इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू थी, यहाँ पर जो इलेक्ट्रिक फील्ड हमें ई डैश मिलना चाहिए वो कितना मिलना चाहिए, सिक्सटीन न्यूटन पर कूलाम, ठीक है। उसके बाद में ये पूछ रहे हैं, चार्ज हमने सेम रखा, ये पूछ रहे हैं कि यहाँ पर डिस्टेंस कितनी होनी चाहिए, राइट। तो देखिए चार्ज आपका सेम है, यहाँ भी वही चार्ज था, यहाँ भी वही चार्ज था, तो आप इसे कुछ भी लेट कर सकते हैं, वन टू थ्री जो भी लेट करना चाहें, क्योंकि चार्ज को चेंज नहीं किया। और अब इलेक्ट्रिक फील्ड जो है सिक्सटीन न्यूटन पर कूलाम है, डिस्टेंस पूछ रहे हैं उसी से। तो सबसे पहले इसे सॉल्व कीजिए, ई इज इक्वल टू कितना होता है आपका formula, K Q upon R square, right. Electric field की वैल्यू कितनी है, नाइन, के को यूं रख देते हैं, क्यू आपका सेम है ही, आर के डिस्टेंस कितने हैं, फोर है, फोर का स्क्वायर कितना आ गया सिक्सटीन। अब जरा इसके लिए देखते हैं, इसके लिए इलेक्ट्रिक फील्ड हमें कितना गिवन है, सिक्सटीन, ओके, के हमें वही है, क्यू भी हमारे पास में वही है, लेकिन आर अब यहाँ पर क्या है, आर यहाँ पर आर स्क्वायर, और यही आर स्क्वायर हमें निकालना है जहाँ पर ये है। तो इन दोनों इक्वेशन का डिवाइड कर लीजिए, इन दोनों से आप सॉल्व कर सकते हैं, या यहाँ से आप क्यू की वैल्यू निकालकर यहाँ पुट कर सकते हैं, या आर मतलब क्यू की वैल्यू निकालकर यहाँ पुट कर दीजिए, ठीक है। जैसा आप करना चाहें बिल्कुल सेम तरीके से हो जाएगा। तो पहले इससे ले लेते हैं, यहाँ से मैं क्यू की वैल्यू निकाल के इसमें पुट कर देता हूँ तो ईजी हो जाएगा। तो जब यहाँ से आप क्यू की वैल्यू निकालते हैं तो Q is equal to कितना मिलेगा, 16 इंटू नाइन अपॉन के। इस वैल्यू को यहाँ पर रख दीजिए, 16 इज इक्वल टू के, क्यू की वैल्यू कितनी है 16 इंटू नाइन अपॉन के, तो ये हो जाएगा 16 into nine upon K upon R square, ठीक है। के से क्या कैंसिल हो जाता है, यहाँ पर पहुंचेगा आपका तो कितना हो जाएगा 16 into nine upon R square, और ये 16 है, 16 से 16 कैंसिल, 1 अपॉन आर, आर को इधर भेजोगे तो R square is equal to कितना आ जाएगा आपका 9। जब आप आर निकालोगे तो आर इज इक्वल टू आ जाएगा आपका 3 मीटर, राइट। तो इसका जो ऑप्शन सही है क्वेश्चन सेक्शन ए के क्वेश्चन नंबर 1 का, क्वेश्चन नंबर 1 का जो ऑप्शन सही है आपका वो है सी, ऑप्शन सी, यानी कि 3 मीटर, 3 मीटर, राइट। अब अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, जल्दी जल्दी करेंगे ज़रा थोड़ा सा। हर क्वेश्चन का आंसर मैं यहाँ मिलूंगा, यहाँ लिखूंगा, यहाँ से आप उसे चेक कर सकते हैं, ठीक है। अब अगला है आपका क्वेश्चन, देखिए आपके लिए बहुत मेहनत करी है मैंने, तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 2 है, क्वेश्चन नंबर 2, इसका ऑप्शन राइट ऑप्शन मैं यहाँ रखूँगा, सॉल्यूशन यहाँ बता रहा हूँ। A point P lies at a distance x from the mid point of electric dipole on the axis. Dipole है हमारे पास माइनस क्यू प्लस क्यू, इसके मिड पॉइंट से हमें पर हमारी डिस्टेंस दी गई है एक्स। अब ये, ये कह रहे हैं कि the electric potential at a P is proportional to, और ये जो पी पॉइंट है एक्स डिस्टेंस पर है, तो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल जो होगा वो क्या होगा, किसके प्रोपोर्शनल होगा। तो आपको पता है इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का फॉर्मूला कितना होता है, K P upon R square, one upon four pi epsilon naught P upon R square. जबकि हमारे सिंपल पॉइंट चार्ज की वजह से जो पोटेंशियल होता है वो होता है के क्यू अपॉन आर। तो बच्चे यहाँ कंफ्यूज क्या होते हैं कि वी प्रोपोर्शनल है वन अपॉन आर, लेकिन यहाँ पर वी इनवर्सली प्रोपोर्शनल, अगर मैं प्रोपोर्शनल बोलता हूँ तो one upon R, inversely proportional बोलता हूँ तो आर, लेकिन यहाँ पर जब हम कहेंगे तो प्रोपोर्शनल किसके है, वन अपॉन आर स्क्वायर के, लेकिन इनवर्सली प्रोपोर्शनल आर स्क्वायर। तो यहाँ पर अब आर की जगह हमने क्या लेट किया था, एक्स लेट किया था, तो वी आपका आ जाएगा इनवर्सली प्रोपोर्शनल एक्स स्क्वायर या V directly proportional one upon x square, ठीक है। बहुत बार ये पूछा गया है, बहुत सिंपल क्वेश्चन था, तो ये आपका इसका राइट आंसर है। राइट आंसर मैं लिख देता हूँ, क्वेश्चन नंबर 2 का जो राइट आंसर है वो है ए, और ये आपको मिलता है one upon x square, right, okay. अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 3 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 3, और क्वेश्चन नंबर 3 में क्या पूछा गया है, क्वेश्चन नंबर 3 में कहा गया है एक current of 0.8 ampere. Question number 3, right option मैं यही लिखता रहूंगा। क्वेश्चन नंबर 3 में आई दिया है आपको 0.8 एम्पियर, 0.8 एम्पियर, ठीक है। उसके बाद में in a conductor of 40 ohm, जिस कंडक्टर का रेजिस्टेंस कितना है, 40 ओम है, ठीक है। फॉर वन मिनट टाइम दिया है आपको कि वन मिनट, वन मिनट का मतलब 60 सेकेंड फंडामेंटल यूनिट में हमने इसे कन्वर्ट कर दिया, ठीक है। The heat produce in the conductor will be, heat निकालना हमें सेट वन ही है ये, हीट निकालना तो हीट का फॉर्मूला आप सभी को पता है, I square R T, I square R T. जब इसे आप करेंगे आई स्क्वायर आर टी से एच की वैल्यू, आई की वैल्यू रखें 0.8 का होल स्क्वायर एम्पियर में है, उसके बाद में आर कितना है 40, टाइम कितना है 60। इसे जब आप कैलकुलेट करेंगे तो ये मिलेगा, ये अभी कैलकुलेशन आप कर सकते हैं, जल्दी है इस वजह से मैं आपको डायरेक्ट आंसर बता रहा हूँ। तो इसका जो आंसर आएगा वो आएगा option number B. Option number B है 1536 जूल, यानी कि, अ, 1536 जूल आपको मिलेगा इसे सॉल्व करने पर, राइट। ओके, अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अब हमारा क्वेश्चन नंबर है कौन सा, क्वेश्चन नंबर 4, ठीक है, क्वेश्चन नंबर 4, ठीक। क्वेश्चन नंबर 4 में है S L of E M F is connected. Simple formula जल्दी बता रहा हूं मैं आपको, देखो कैसे करेंगे। ई एम एफ के मतलब इन, अ, इंटरनल रेजिस्टेंस के लिए पूछा गया है, तो आपको पता है हमारे ई एम एफ जो होता है वो potential plus potential V dash, यानी कि इंटरनल और एक्सटर्नल, ठीक है। तो हम यहाँ से इस वी डैश की वैल्यू को अलग करना चाहेंगे तो ये कितना हो जाएगा, E M F minus terminal potential, बाहर का टर्मिनल पोटेंशियल है ये, ये अंदर वाला है, सेल के अंदर वाला है, तो इसकी वैल्यू होती है I small R is equal to E M F minus V. जब आप स्मॉल are की वैल्यू निकालेंगे तो E M F minus V upon I, right. अब आपको पता है ओम्स लॉ के according V is equal to I R होता है, जब आई निकालोगे तो कितना हो जाएगा we upon are, ये वैल्यू पुट कर दें तो यहाँ पर हो जाएगा E M F minus V upon V upon R. R को मैं यहाँ लिख सकता हूँ, आर को मैं यहाँ लिख सकता हूँ। अब देखिए जरा option number E M F minus potential upon potential into R, option number D सही है इसका, ऑप्शन नंबर डी। और राइट आंसर भी लिखे देता हूं मैं, देखिए यहीं से इसका राइट आंसर है E M F minus V upon V into R, ये इसका राइट ऑप्शन है। ओके ठीक है, अब देखते हैं question number 5। Question number 5, तो क्वेश्चन नंबर 5 में कहा गया है beam of electrons and protons move parallel to each other in the same direction. एक इलेक्ट्रॉन का बीम है और एक प्रोटॉन का बीम है। Beam of electrons and protons, electron भी इधर जा रहे हैं और प्रोटॉन्स भी इधर जा रहे हैं। Move in parallel direction, they attract each other, repel each other, neither attract और nor repel. Force of attraction और repulsion depend upon the speed of the beam. तो देखिए ये कैसे होगा, जब इलेक्ट्रॉन इधर जा रहा है तो ये मान लीजिए कि हमने कंडक्टर मान लिया, ठीक है, इलेक्ट्रॉन इधर फ्लो हो रहे हैं तो इसमें करंट किधर की तरफ फ्लो होगा, करंट इसमें नीचे की तरफ फ्लो हो रहा है, और प्रोटॉन जिधर फ्लो हो रहे हैं तो करंट भी उधर की तरफ फ्लो होता है। अब ये मान लीजिए कि दो करंट के वायर हो गए एक तरीके से जो मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट कर रहे हैं, ठीक है, तो ये जो मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट करेगा ये भी और ये भी क्रिएट करेगा। तो आपको पता है कि जब दो पैरेलल करंट कैरिंग कंडक्टर होते हैं और उसमें करंट सेम डायरेक्शन में होता है तो एक दूसरे को क्या करते हैं, अट्रैक्ट। और जब उनमें करंट अपोजिट डायरेक्शन में होता है तो वो एक दूसरे को क्या करते हैं, रिपेल। तो ये एक दूसरे को रिपेल करेंगे, क्या करेंगे, रिपेल ईच अदर। तो इसका जो ऑप्शन सही होता है वो होता है बी, यानी कि repel each other. Question number five का ऑप्शन नंबर बी ठीक है, रिपेल ईच अदर, ठीक है, ये इसका राइट ऑप्शन है, रिपेल ईच अदर, बी वाला पॉइंट इसका बिल्कुल ठीक है। उसके बाद में आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स, ठीक है। सिक्स में थोड़ा सा टिपिकल दे दिया है, थोड़ा सा कंफ्यूजन वाला क्वेश्चन है ये, ठीक है। बच्चे मुझे लगता है कि आप सही करके आए होंगे, उम्मीद करता हूँ ऊपर वाले से कि आपका पेपर अच्छा गया हो, ठीक है। तो देखिए इसमें ये बता रखा है कि हमारे पास में एक ये वायर है, ये वायर की जो रेडियस है ये है ए। तो ये पूछ रहे हैं कि हमें मैग्नेटिक फील्ड जो है, एक तो हमें इससे ए बाई टू पर देखना है, यानी कि यहाँ पर ए बाई टू, ठीक है, आधे पर, मिडिल पर, और एक देखना है हमें इसे टू ए, जबकि वायर की रेडियस कितनी है, ए है, और एक देखना है हमें टू ए पर। तो अब जो हम मैग्नेटिक फील्ड देखेंगे, देखिए वायर की वजह से मैग्नेटिक फील्ड बाहर, अगर वायर से बाहर देखते हैं तो इसके लिए फॉर्मूला होता है B is equal to mu naught I upon two pi R, लेकिन आर की जगह ए है तो ए लेंगे हम, ठीक है, मेरी बात आ रही है समझ में। अब अगर हम इसके लिए देखते हैं वायर के अंदर के लिए, तो ये होता है mu naught I, mu naught I R upon two pi A square, ठीक है, ये इसका राइट फॉर्मूला होता है। मेरी बात आप समझे। अब जब ये बात यहाँ पर आ जाती है तो अब आपको ये देखना है कि भाई इसके अकॉर्डिंग, इसके अकॉर्डिंग हमारा क्या फॉर्मूला बनना चाहिए, क्या होना चाहिए। मेरी बात समझ रहे हैं आप? ज़रा एक बार इसे टैली करिए, टैली करें इसे एक बार, ठीक है। अब इसे ज़रा जल्दी से इसमें आप वैल्यू पुट करें, और वैल्यू पुट में क्या दे रखा है, सबसे पहले ए बाई टू, तो इसके लिए आ, आ, ये जो है आर, ये आपका ए बाई टू हो जाएगा, ठीक है, और बाहर वाले के लिए ये होगा। तो पहले इसके लिए निकाल लेते हैं हम। तो बाहर वाले के लिए जो मैग्नेटिक फील्ड दे रखा है वो बी टू है, ये बी टू है और ये बी वन है। तो सबसे पहले बी टू की वैल्यू निकालें, तो बी टू आप फाइंड करेंगे mu naught I upon two pi A, A की जगह क्या रखेंगे आप, टोटल, यानी कि टू ए, तो ये हो जाएगा two pi into two A. तो बी टू आपका हो जाता है mu naught I upon four pi A, right. अब जब इसके लिए आ जाएंगे आप बी, बी वन के लिए, तो बी वन के लिए कितना हो जाएगा म्यू नॉट आई, इसकी जगह क्या रखेंगे आप आर, यानी कि डिस्टेंस जो है हमने वो कितनी ले ली है, वो ले ली हमने टू ए, ठीक है। उसके बाद में नहीं, ये अंदर वाला है ना, ए बाई टू यहाँ पर आ जाएगा आपका आर जो है, अब अंदर जो हमने डिस्टेंस ली है वो आपकी ए बाई टू है, तो म्यू नॉट आई यहाँ पर रखोगे आप A by two upon two pi A square, ठीक है। अब जब इसे आप सॉल्व करेंगे टू नीचे आ जाएगा आपका, तो कितना हो जाएगा mu naught I A upon two नीचे आ गया, टू टू ज़ा फोर पाई ए स्क्वायर, इस ए से ये कैंसिल, तो कितना मिला आपको mu naught I upon four pi A. अब जरा देखें आप, ये बी वन की वैल्यू है, बी टू की वैल्यू है, mu naught I upon four pi A, mu naught I upon four pi A. जब आप इसका रेशियो निकालोगे, यानी कि रेशियो पूछा आपसे B one ratio B two, तो बी वन बी टू जब आप निकालोगे तो कितना हो जाएगा वन रेशियो वन, यानी कि आंसर कितना आएगा इसका वन जो ऑप्शन में दिया हुआ है। तो इसका राइट ऑप्शन, राइट आंसर वन है। क्वेश्चन नंबर है ये सिक्स, क्वेश्चन नंबर सिक्स, इसका जो ऑप्शन सही है वो बी सही है और इसका ऑप्शन का बी का है वन, ठीक है। ये आपका था, ये थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन था, ठीक, थोड़ा सा घुमाने वाला क्वेश्चन था लेकिन आसान था, ठीक है। अब मैं इसे रफ कर देता हूँ। अब देखते हैं अगला question, question number seven. Question number seven, seven में पूछा गया है क्वेश्चन नंबर सेवन, यहाँ पर लिख देता हूँ इसका ऑप्शन यहाँ लिखूंगा मैं। क्वेश्चन नंबर सेवन में कहा गया कि E and B represent the electric and magnetic field of an electromagnetic wave respectively, the direction of the propagation of the wave is along. तो देखिए एक बात ध्यान रखनी है आपको, जब भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का डायग्राम, डायग्राम बनाया होगा आपने, ये एक्स होता है, ये वाई होता है और ये जेड, ये जेड होता है। तो इलेक्ट्रिक फील्ड इस तरीके से होता है, मैग्नेटिक फील्ड ऐसा होता है ये। तो ये परपेंडिकुलर डायरेक्शन में जो है ये, ये आपके इलेक्ट्रिक फील्ड है ये, और ये जो आ रहे हैं जेड एक्सिस पर, ये वाले, ये जेड एक्सिस पर जो है पॉजिटिव और नेगेटिव की तरफ चल रहे हैं, ये पहले उधर पर जाते हैं फिर इधर, तो ये आपके इलेक्ट्रिक फील्ड है जो कि कौन सी एक्सिस पर है, वाई। और ये जो आपको दिख रहे हैं ये, ये आपके मैग्नेटिक फील्ड है जो कि है आपकी जेड एक्सिस पर, और ये ला-, ये जा ही रही है। तो इसके लिए जो न, मतलब डायरेक्शन ऑफ प्रोपेगेशन वो किधर की तरफ है, एक्स। तो आपका डायरेक्शन ऑफ प्रोपेगेशन के लिए जो इसका सही फॉर्मूला होता है वो ये है ई क्रॉस बी। अब आप कहेंगे सर ये सही क्यों है, तो देखिए ई कौन सी डायरेक्शन में है, ई आपका है वाई डायरेक्शन, और वाई को प्रेजेंट करते हैं हम जे कैप से, ठीक है, क्रॉस बी कौन सी डायरेक्शन में है, बी है जेड, और जेड डायरेक्शन को हम शो करते हैं के कैप से। जब इन दोनों का आप प्रोडक्ट करोगे तो वो आपको क्या मिलेगा, क्रॉस प्रोडक्ट, वो आपको मिलेगा आई कैप, और आई कैप इसके वेव प्रोपेगेशन के डायरेक्शन को शो कर रहा है, तो इसका right option E cross B है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी, और ये आता है आपका ई क्रॉस बी। ओके, ठीक है। अब मैं चलता हूं अगले क्वेश्चन की तरफ, और अगला क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर एट, और एट में कहा गया है a ray of monochromatic light थक गया पानी। मोनोक्रोमेटिक लाइट, अब मोनोक्रोमेटिक लाइट क्या होती है, जिसमें एक कलर होता है, यूनिडायरेक्शनल होती है। प्रोपेगेट, आज मैं आपकी तरफ इंटरेक्शन नहीं हो रहा, देखिए जल्दी है इस वजह से मेरी नज़र पेपर की तरफ है, आपसे, उम, जो है मैं मुखातिब कम हो रहा हूँ इस टाइम, तो प्रे-, पेपर में ध्यान है। Electromagnetic wave propagation in air is incident on the surface of water, which of the following will be same, uh, for the reflected and refracted ray. देखिए चाहे तो रिफ्लेक्शन हो चाहे रिफ्रैक्शन हो, इसमें लाइट का एक कैरेक्टरिस्टिक्स हमेशा कांस्टेंट रहती है और वो है आपका फ्रीक्वेंसी ऑफ लाइट। ठीक है, तो ये थ्योरी का क्वेश्चन था। तो क्वेश्चन नंबर एट का, क्वेश्चन नंबर एट का सी पार्ट बिल्कुल सही है, यानी कि फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी। ठीक है, अब चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ। ठीक है, a beam of light travel into air with the speed, with the speed and wavelength in the medium, this the wavelength of the light. Question number nine, ठीक है, यानी कि हमें वेवलेंथ बता दी गई है। ठीक, अ, फिलहाल इतना आप इसका, इसका ऑप्शन जो है, इसका ऑप्शन ज़रा नोट कर लीजिए। ठीक है, तो इसका ये आपने, अ, कर लिया, फिर अब इसे हम रफ कर देते हैं और रफ करने के बाद में क्वेश्चन नंबर नाइन जो है वो आपका थोड़ा सा, थोड़ा सा ट्रिकी है बस। देखिए, a beam of light travel from air into medium, ठीक है, its speed and wavelength in medium. Medium में स्पीड कितनी है, वी मान लेते हैं, और वो है one point five into ten to power eight metre per second and two thirty nanometre wavelength, lambda two thirty nanometre. ठीक है, the wavelength of light in air, air में वेवलेंथ कितनी होगी, एयर में कितनी होगी, तो एक फॉर्मूला होता है हमारा mu is equal to lambda air upon lambda medium. ठीक है, इसको लगाएँगे हम, लेकिन इसका लगाने से ये पहले हमें वी चाहिए, मतलब सॉरी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स चाहिए, और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो है वो सबसे पहले हम निकालेंगे। देखिए म्यू इज इक्वल टू होता है C upon lambda, sorry mu is equal to C upon V. अब हमें म्यू निकालना, C speed of light air के लिए बात हो रही है, एयर और वैक्यूम में सेम होती है, three into ten to the power eight. ठीक है, उसके बाद a beam of light travel from air into medium. ठीक है, मीडियम में है ये जो स्पीड है ना, ये, ये मीडियम में है, और ये जो वेवलेंथ है ये भी आपकी किसमें है, मीडियम की है। ठीक है, तो अब इसे डिवाइड कर दीजिए मीडियम का, one point five into ten to the power eight, ये कैंसिल, कितना आ जाएगा, टू आ जाएगा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। अब इसकी वैल्यू को यहाँ रख दीजिए इस वाले फॉर्मूले में, तो म्यू इज इक्वल टू आपका lambda air upon lambda medium, two is equal to lambda air हमें निकालना है। ठीक है, लैम्डा मीडियम कितना है, टू टू थर्टी नैनोमीटर, ठीक है। मल्टीप्लाई कर दीजिए तो लैम्डा ईयर कितना आ जाएगा, डबल हो जाएगा, मल्टीप्लाई कर देंगे फोर सिक्स जीरो नैनोमीटर। ये इसका राइट आंसर है फोर सिक्स जीरो नैनोमीटर, यानी कि क्वेश्चन नंबर नाइन का ऑप्शन नंबर सी सही है। और ये जो हमारी बात चल रही है सेट वन की चल रही है, इस बात का ध्यान रखना, फोर सिक्स जीरो नैनोमीटर ये इसका राइट मतलब ऑप्शन है, ठीक है। अब टेन की तरफ चलते हैं, question number ten, question number ten, question number ten है आपका, which of the following metals does not exhibit emission of electrons from its surface when irradiated by the visible light, ठीक है। तो देखिए ये क्वेश्चन नंबर टेन जो है ये थोड़ा सा मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन है और इसमें दिया गया है कि आपका रूबिडियम लाइट के विजिबल लाइट जब पड़ती है तो उसमें अल्ट्रावायलेट रेडिएशन भी होता है, ठीक है, ठीक है, थोड़ा बहुत, अ, क्योंकि कुछ जो, अ, हार्ड होता है वो तो ओजोन लेयर रोक देती है अल्ट्रावायलेट को, वायलेट रेडिएशन को सॉफ्ट वाला नीचे आ जाता है अर्थ पर। तो देखिए रूबिडियम भी इमिशन कर देता है, सोडियम भी कर देता है, सीजियम भी कर देता है, लेकिन कैडमियम जो है वो इमिशन नहीं करता। तो question number ten, question number ten क्योंकि थ्योरी का है तो इसका आंसर है आपका सी, और सी में है cadmium, C A D M I U M, cadmium, okay, ये इसका राइट ऑप्शन है। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन पर, ठीक है। तो पहले इसका आप इसे नोट कर लीजिए जल्दी से, इसे नोट करें जल्दी से, ठीक है, नोट नहीं। तो देखिए इसमें क्वेश्चन नंबर इलेवन में है a hydrogen beam makes a transition, transition from five n is equal to five to n is equal to one orbit, ठीक है। The wavelength of the photon emitted is lambda, the wavelength of the photon emitted when it makes transition from n is equal to five to n is equal to two orbit. तो देखिए ये जो है ये थोड़ा सा, अ, कैलकुलेशन इसमें ज़्यादा है, जैसा कि मुझे लगा, हो सकता है आपने जल्दी से कर लिया हो। तो देखिए इसका जो फॉर्मूला होता है वो आपका होता है one upon lambda is equal to R, one upon one का square minus one upon N, N का स्क्वायर। अब यहाँ पर पहले के लिए है एन इज इक्वल टू आपको दे रखा है फाइव, ठीक है। तो जब यहाँ से वन अपॉन लैम्डा करोगे, आर करोगे, वन अपॉन वन का स्क्वायर तो वन आएगा, एन की जो वैल्यू वो फाइव है, माइनस फाइव का स्क्वायर करोगे ट्वेंटी फाइव आ जाएगा, ठीक है, ट्वेंटी फाइव आ गया। एलसीएम लीजिए तो one upon lambda is equal to R, ये कितना हो गया आपका, ऊपर कितना बच जाएगा ट्वेंटी फोर, नीचे ट्वेंटी फाइव, ठीक है। तो लैम्डा की वैल्यू अगर मैं यहाँ से निकालना चाहूँ तो लैम्डा की वैल्यू कितनी आएगी, तो लैम्डा की वैल्यू आ जाएगी twenty five upon twenty four R, ये लैम्डा है, ठीक है, ये इसके लिए है। लेकिन अब ये, ये कह रहे हैं कि, अ, wavelength of the photon emitted when it transition from n is equal to five to n is equal to two orbit. तो अब अगर मैं इसे लैम्डा ही मान लेता हूँ। चलो अब लैम्डा डैश ले लेते हैं, अब वन अपॉन लैम्डा डैश ले लेते हैं। और इसकी वैल्यू कितनी है, इसकी वैल्यू के लिए बता रखा है इन्होंने, कहाँ पर आ रहा है वो, टू वाली ऑर्बिट में आ रहा है, फाइव वाली ऑर्बिट से। तो वन बाई टू का स्क्वायर डायरेक्ट लिख रहा हूँ मैं, four minus one upon twenty five, ठीक है। तो जब वन अपॉन लैम्डा डैश निकालेंगे आप तो यहाँ से आपको कितना मिलेगा, ये मिलेगा आपका आर, एलसीएम ले लो, कितना आ गया हंड्रेड, हंड्रेड एलसीएम आ गया, यहाँ कितना बचा ट्वेंटी फाइव माइनस फोर। तो ये वन अपॉन लैम्डा डैश जो आया वो आया आपका twenty one R upon hundred, ठीक है। तो वन अपॉन लैम्डा डैश आ गया आपका hundred, hundred upon twenty one R. ये वन अपॉन लैम्डा डैश की वैल्यू मिली हमें। तो ये, ये कह रहे हैं कि ये कितना होगा, तो आर की वैल्यू पुट कर दो यहाँ से निकाल कर, यहाँ से निकाल कर इसमें आर की वैल्यू पुट करो। तो जब आर यहाँ से निकालोगे आप आर की वैल्यू, तो आर इज इक्वल टू कितना आ जाएगा twenty five upon twenty four lambda. R की वैल्यू यहाँ पुट करिए, ठीक है। तो अब मैं यहाँ पर लैम्डा डैश कर रहा हूँ डायरेक्ट, तो लैम्डा डैश हो गया twenty one R upon hundred. जब आर की वैल्यू आप पुट करोगे इसमें, ट्वेंटी वन आर की वैल्यू है twenty five upon twenty four lambda upon hundred, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका twenty one into twenty five upon hundred into twenty four lambda, ठीक है। नहीं, लैम्डा कहाँ रह गया हमारा, लैम्डा आर। तो देखिए ये जो हमने यहाँ पर ये थोड़ा सा यहाँ इसे उल्टा कर दिया हमने, लेकिन ये नहीं करा, तो ये हो जाएगा, ये लैम्डा डैश की वैल्यू है, लैम्डा डैश, और लैम्डा डैश आ जाएगा यहाँ पर, ये, ये अलग करें आप, ठीक है। तो लैम्डा डैश की जो वैल्यू आ गई आपकी, वो लैम्डा डैश की वैल्यू आ गई hundred upon twenty one R. अब आर की वैल्यू इसमें पुट कर दीजिए यहाँ से, तो lambda dash is equal to कितना हो जाएगा hundred upon twenty one, R की वैल्यू कितनी है twenty five upon twenty four lambda. ये ऊपर पहुंचेगा तो ये हो जाएगा hundred into twenty four lambda upon twenty one into twenty five, ठीक है। ये हंड्रेड कितने बार कैंसिल हो गया, फोर टाइम, ठीक है। तो ये आपका बचा कितना, four into twenty four lambda upon twenty one. Three से कर लीजिए, कितने टाइम कैंसिल हो जाएगा, सेवन टाइम, और ये हो जाएगा एट टाइम। एट की फोर में मल्टीप्लाई कितना हो गया, थर्टी टू, और ये लैम्डा है ही आपका अपॉन सेवन, तो thirty two upon seven lambda, ये आपका ऑप्शन नंबर डी सही है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर इलेवन का यहाँ पर मैं इसका आंसर लिख देता हूँ, क्वेश्चन नंबर इलेवन का, क्वेश्चन नंबर इलेवन का ऑप्शन नंबर डी सही है, ऑप्शन डी। और इसकी जो वैल्यू है वो कितनी है, थर्टी टू Thirty two lambda upon seven, it is the right option. अब चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पर, ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। अब क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व क्या है, इसमें आपका बाइंडिंग एनर्जी वाला कर्व है, ठीक है। तो बाइंडिंग एनर्जी वाले कर्व को जब आपने पढ़ा होगा एनसीईआरटी में, ध्यान से देखा होगा, तो उसमें सिंपल सिंपल क्लियर शब्दों में लिखा हुआ है कि हीलियम के जो, अ, नेबर, उम, न्यूक्लियाई है, हीलियम से जो नेबर है आगे और पीछे, उनसे ज़्यादा मोर स्टेबल क्या है, हीलियम है। तो ये जो बाइंडिंग एनर्जी कर्व वाला क्वेश्चन है ट्वेल्व वाला, इसका सिंपल आंसर है और वो आंसर है इसका डी, ठीक है, डी, जिसमें बताया गया more stable nucleus and its neighbours, ठीक है, more stable nucleus, nucleus than its neighbour, neighbours, ठीक, ओके, देन इट्स नेबर्स, ये इसका राइट ऑप्शन है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन की तरफ, ठीक है, इसे मैं रब कर देता हूँ। क्वेश्चन नंबर थर्टीन की तरफ चलते हैं और क्वेश्चन नंबर थर्टीन में क्या कहा गया है, क्वेश्चन नंबर थर्टीन में कहा गया है कि a, a, in an extrinsic semiconductor the number density of the holes is, number density of holes यानी कि एन एच गिवन है आपको कितना, four into ten to the power twenty metre पर मीटर क्यूब ले लेता हूँ मैं, इसमें मीटर की पावर माइनस थ्री है, समझ जाएंगे आप। If the number density of intrinsic carrier यानी कि एन आई आपको गिवन है कितना, one point two into ten to the power fifteen metre cube पर मीटर क्यूब, ठीक है, टेन टू द पावर फिफ्टीन ही है शायद, ठीक है। उसके बाद में the number density, the number density of electrons in it यानी कि एन ई पूछा आपसे क्या, तो इसका फॉर्मूला होता है एन आई का square is equal to N E into N H. इस फॉर्मूले को लगाएं तो जब इस फॉर्मूले को लगाओगे आप one point two into ten to the power fifteen का स्क्वायर करोगे, एन ई आपको निकालना है इंटू एन एच कितना है फोर इंटू टेन की पावर ट्वेंटी। तो जब एन ई आप कैलकुलेट करोगे one point two into one point two square कर दिया मैंने डायरेक्ट इंटू टेन की पावर थर्टी, ठीक है, अपॉन फोर इंटू टेन की पावर ट्वेंटी, ठीक है। इन दोनों डेसिमल को हटाने के लिए हंड्रेड कर दोगे नीचे, हंड्रेड, ठीक है। तो ये N E is equal to आ जाएगा ट्वेल्व इंटू ट्वेल्व इंटू, ठीक है, ये हो गया टेन की पावर थर्टी, ये यहाँ पर कितना बचा टेन की power twenty two, twenty two को ऊपर ले गए तो टेन की पावर माइनस ट्वेंटी टू हो जाएगा अपॉन फोर, ठीक है, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, थ्री, अ, ट्वेल्व थ्री ज़ा थर्टी सिक्स इंटू, अ, तीस में से बाईस गए कितने बचे एट, ठीक है। है कोई ऑप्शन ऐसा?
एक ऑप्शन है, इसे डेसिमल में कर लीजिए, three point six into ten power nine metre की पावर माइनस थ्री, ठीक है, ये आपका राइट ऑप्शन है इसका। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का, अ, ऑप्शन ट्वेल्व नहीं, सॉरी, क्वेश्चन नंबर थर्टीन है ये, और क्वेश्चन नंबर थर्टीन का ऑप्शन नंबर सी सही है, और वो ये है three point six into ten to power nine metre की पावर, मीटर क्यूब पर मीटर क्यूब कर दो, ये मीटर की पावर माइनस थ्री, बात एक ही है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है question number fourteen, pieces of copper and silico-, silicon are initially at room temperature, both are heated to the temperature. देखिए ये मैंने आपको समझाया भी था, बताया भी था, ग्राफ भी मैंने आपको बताया था कि इंपॉर्टेंट है, उसी में सब पूछा गया ये। और आप सबको पता है जब हम कंडक्टर का टेम्परेचर इंक्रीज करते हैं तो उसकी कंडक्टिविटी घट जाती है, कंडक्टर का टेम्परेचर इंक्रीज करने पर, क्योंकि उसका रेजिस्टेंस बढ़ जाता है। और सेमीकंडक्टर का टेम्परेचर इंक्रीज करने पर उसकी कंडक्टिविटी बढ़ जाती है, यानी कि उसका रेजिस्टेंस घट जाता है। तो इसका जो राइट ऑप्शन है वो डी है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का जो राइट ऑप्शन है वो डी है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का right option D, copper decreases and silicon increases. Copper, copper decreases, decreases and silicon, and silicon increases, ठीक है, ये इसका राइट ऑप्शन हो जाता है, ठीक है, जल्दी से ऐसे नोट कर लीजिए। अब इसके बाद में जो अपना नेक्स्ट आता है, ठीक है, वो है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। इसमें कहा गया है the formation of depletion region in P N junction diode is due to. Formation जो होता है डिप्लीशन रीजन का, वो दो चीज़ों की वजह से होता है, डिफ्यूजन और ड्रिफ्ट की वजह से। लेकिन इसमें कंफ्यूज करा गया है ड्रिफ्ट ऑफ इलेक्ट्रॉन ओनली, तो इलेक्ट्रॉन का ओनली ड्रिफ्ट नहीं होता, ड्रिफ्ट ऑफ होल्स ओनली ये भी नहीं होता है, मूवमेंट ऑफ डोपेंट एटम ये भी नहीं है। तो इसका ऑप्शन कौन सा सही है, बी, यानी कि diffusion of both electron and holes, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का बी सही है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का बी बिल्कुल सही है। मैं लिख देता हूं यहां पर क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का ऑप्शन नंबर बी, यानी कि diffusion of both electron and holes, diffusions of both electrons and holes, ठीक है। चलिए अब हम चलते हैं असर्शन और रीजन की तरफ, ठीक है। Question number assertion, question number reason और असर्शन शुरू होते हैं, अ, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन से, सिक्सटीन से, सॉरी सिक्सटीन। तो सिक्सटीन में पहला है डायमैग्नेटिक सब्सटेंस एग्जिबिट मैग्नेटिज्म। तो देखिए कोई भी सब्सटेंस ऐसा नहीं होता जिसमें मैग्नेटिज्म ना हो, तो ये बिल्कुल सही बात है। Diamagnetic metal do not have permanent magnetic dipole moment, ये भी बिल्कुल सही बात है और इसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी है। तो मेरे अकॉर्डिंग इस असर्शन रीजन का जो ऑप्शन सही है वो ए है, यानी कि assertion and reason are both are correct and reason is the, uh, मतलब, uh, reason is the correct explanation of assertion.
Reason is correct explanation of assertion यानी कि ए। अब दूसरे पर आते हैं क्वेश्चन नंबर 17। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 16 का आपका क्वेश्चन नंबर 16 का क्या है, ए, ठीक है। 17 में है a work done in moving a charge around a close path in electric field is always zero. अगर हम कोई वर्क डन करते हैं क्लोज्ड पाथ में moving a charge electric field के अंदर, तो क्या वहाँ पर वर्क डन जीरो होता है? तो बिल्कुल ज़ीरो होता है, क्योंकि हमारा जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स है वो कंजर्वेटिव फोर्स है। तो मेरे अकॉर्डिंग इसका क्वेश्चन नंबर सिक्स सेवनटीन का भी राइट ऑप्शन ए है। उसके बाद में आता है 18 का, in Young double slit experiment of all fringes are equal to both width. तो देखिए यंग डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट में ब्राइट फ्रिंज और डार्क फ्रिंज दोनों जो है वो इक्वल, इक्वल विड्थ की होती हैं। All fringes are equal width, सभी इक्वल विड्थ की होती है। उसके बाद में रीज़न ये कह रहे हैं कि फ्रिंज विड्थ जो है वो डिपेंड करती है वेवलेंथ पर, डिस्टेंस पर, प्लेन स्लिट की यानी कि कैपिटल डी और, अ, सेपरेशन पर स्मॉल डी, स्लिट के सेपरेशन पर। तो बीटा का फॉर्मूला होता है lambda, capital D lambda upon small D, जहां पर आप सभी को पता है कि ये फॉर्मूला है और ये फॉर्मूला बिल्कुल सही है, ठीक है, यानी कि कैपिटल डी पर, स्मॉल डी पर, लैम्डा पर ये डिपेंड करती है। तो इसका भी मेरे अकॉर्डिंग क्वेश्चन नंबर 18 का भी राइट ऑप्शन जाता है ए। अब मैं बार-बार ये क्यों शब्द इस्तेमाल करता हूं मेरे अकॉर्डिंग, क्योंकि असर्शन और रीजन में जब सीबीएसई अपना, अ, मतलब अपना सॉल्यूशन देगी तो हो सकता है कि उसमें ये कुछ और सोच रहे हो, ठीक है, लेकिन 99% इन सभी के तीनों ये बिल्कुल ठीक है, ए, ए और ए, ठीक है। तो सेक्शन ए का कंप्लीट सॉल्यूशन हो जाता है। अब सेक्शन, अब मैं लेता हूं सेट 2, और सेट 2 का भी सेक्शन ए ही लेते हैं। दिखाना सेट 2, सेट 2 का सेक्शन ए लेते हैं और सेक्शन ए में कौन-कौन से क्वेश्चन अलग पूछे गए हैं इसमें उन पर डिस्कस करते हैं। अब हम जो डिस्कस करेंगे वो डिस्कस करेंगे सेट 2 पर, ठीक है, सेट 2 इस वाले सेट पर। अब इस वाले सेट पर डिस्कस करेंगे। देखिए पहला क्वेश्चन इसमें बिल्कुल चेंज दिया है सेट, सेट ए से, और ये है the ratio of the magnitude of the electric field and magnetic field the plane electromagnetic wave. तो आप सभी जानते हैं सी इज इक्वल टू होता है ई अपॉन बी। तो इसका जो राइट ऑप्शन है क्वेश्चन नंबर 1 का, सेट 2 की बात चल रही है अब ये क्वेश्चन नंबर 1 का राइट ऑप्शन है सी, और सी का आंसर भी सी है, यानी कि स्पीड ऑफ लाइट, ठीक है। उसके बाद में देखिए क्वेश्चन नंबर 2 है। क्वेश्चन नंबर 2 को थोड़ा सा इन्होंने लेंदी कर दिया है, आसान क्वेश्चन है लेकिन थोड़ा सा लेंदी है। उसमें आपको इन चारों को चेक करना पड़ेगा, बिना कैलकुलेशन के ये पॉसिबल नहीं है। मैं, मैं जहाँ तक समझता हूँ बिना कैलकुलेशन का पॉसिबल नहीं है। मैंने जब कैलकुलेशन करा इसका तो मुझे फॉर्मूला कौन सा लगाएंगे आप, मैं बता देता हूँ। क्वेश्चन नंबर 2 में फॉर्मूला आपको वही लगाना है, one upon lambda is equal to R वन अपॉन वन का square minus one upon N का स्क्वायर। जिस ऑर्बिट के लिए बात हो रही है वो यहाँ, जहाँ से आ रहा है वो यहाँ, ठीक है। तो अगर इस फॉर्मूले का इस्तेमाल करते हैं तो मैं जो आंसर इसका सही आता है क्वेश्चन नंबर टू का, वो बी ऑप्शन इसका बिल्कुल ठीक है, जहाँ पर n is equal to given है थ्री टू और n is equal to two, यानी कि तीन से दो में आ रहा है, थ्री ऑर्बिट से टू वाली ऑर्बिट में आ रहा है, तो इसका राइट ऑप्शन ये ठीक है। ये मैंने आपको फॉर्मूला बता दिया, ये लगाएंगे, काफ़ी देर लग जाएगी इसे सॉल्व करने में, ठीक है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर थ्री पर आते हैं। Question number three, question number three है a ray of monochromatic light, ये रिपीट है, इसमें क्या आएगा, फ्रीक्वेंसी आएगा। फिर उसके बाद में क्वेश्चन नंबर फोर, ये भी रिपीट है, diffusion of both electron and holes इसका आंसर है। क्वेश्चन नंबर फाइव, ठीक है, क्वेश्चन नंबर फाइव थोड़ा सा अलग दे दिया है, लेकिन है लगभग कुछ सेम ऐसा ही, लेकिन अलग है उनसे। तो क्वेश्चन नंबर फाइव को देखते हैं इसका कैसा होगा। क्वेश्चन नंबर फाइव, तो क्वेश्चन नंबर फाइव में है, क्वेश्चन नंबर फाइव में है an isolated point charge particle produce an electric field E at a point three metre away from it. एक पॉइंट चार्ज है, उससे तीन मीटर डिस्टेंस पर इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो ई है और चार्ज कितना है क्यू। अब इन्होंने कह दिया distance of the point at which the electric field E by four. Point charge वही है, चार्ज की वैल्यू वही है, क्यू वही है, लेकिन आपका जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो ई बाई फोर मिलता है हमें। तो अब ये पूछ रहे हैं कि ये आर कितना है, तो देखिए इसके लिए निकाले सबसे पहले E is equal to K Q upon R square होता है। इसके लिए निकालेंगे हम ई डैश मान लेता हूँ मैं, E dash is equal to कितना हो जाएगा K Q upon R square, ठीक है। इसकी वैल्यू को पुट करते हैं जब हम, तो यहाँ तो ई हमें मिल ही रहा है, के है ही, क्यू की जगह पे क्यू है, आर की जगह पर थ्री का स्क्वायर कर देंगे तो यहाँ पर कितना हो जाएगा नाइन, ठीक है। अब जब ई डैश की बात करते हैं तो ई डैश में आर बताना है हमें कितना है, ई की वैल्यू ये है, ई डैश की जब आप यहाँ पर वैल्यू पुट करेंगे तो वो वैल्यू कितनी हो जाएगी आपकी, कितना मिल रहा है आपको E by four is equal to K Q upon R square, ठीक है। आर पूछ रहा वो, तो आप यहाँ पर क्या रख सकते हैं, आप इन दोनों को डिवाइड कर लीजिए, ठीक है, डिवाइड कर लीजिए, आर मिल जाएगा इक्वेशन वन को और इक्वेशन नंबर टू को। तो यहाँ पर E is equal to K Q upon nine, यहाँ पर हो जाएगा E by four upon K Q upon R square, ठीक है। तो ये आपका कहाँ पहुँचेगा, यानी कि E into four upon E is equal to ये पहुँचेगा K Q into R square upon K Q into nine, right, ठीक है ना। के क्यू आर स्क्वायर, ये के क्यू से के क्यू कैंसिल, ई से ई कैंसिल, ठीक है, अब यहाँ पर देखते हैं हम आर स्क्वायर, तो आर स्क्वायर मल्टीप्लाई कर दीजिए, ठीक जा रहे हैं हम, नौ चौक छत्तीस, थर्टी सिक्स, जब आर निकालोगे तो सिक्स मीटर आ जाएगा, सिक्स मीटर। तो इसका जो राइट ऑप्शन है वो कितना है, सिक्स मीटर। ठीक है, सिक्स मीटर इसका राइट ऑप्शन है। अब मैं यहाँ को लिख देता हूँ थोड़ा सा, यहाँ को मैं लिख देता हूँ इसका क्वेश्चन नंबर कौन सा है ये, फाइव। क्वेश्चन नंबर फाइव का जो राइट ऑप्शन जाता है वो डी है, और डी जो है वो कितना है, सिक्स मीटर। ओके, उसके बाद में छठा जो क्वेश्चन है कि वही वाला है बाइंडिंग एनर्जी, अ, किसके बारे में पूछा गया है इसमें, हीलियम के बारे में। सेम है, रिपीट क्वेश्चन है, more stable nucleus than its neighbours. Okay, question number seven इसमें अलग है, क्वेश्चन नंबर सेवन अलग है। जिस तरीके से क्वेश्चन अलग था उसी तरीके से क्वेश्चन नंबर सेवन भी अलग है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवन पर बात आती है, और सेवन क्या है के study current. Question number seven का राइट ऑप्शन मैं यहाँ लिख दूंगा। इसमें यह है कि स्टडी करंट ऑफ आई की वैल्यू दे रखी है आपको कितनी, एट मिली एम्पियर, यानी कि एट इंटू टेन की पावर माइनस थ्री एम्पियर। ठीक है, the current of electron passing through cross section wire, number of electrons बताना है जो कि दस सेकंड में फ्लो हो रहे हैं। टी इज इक्वल टू कितना है, टेन सेकंड। एन आपको बताना है, तो आप जानते हैं I is equal to Q upon T, आसान सा क्वेश्चन था। क्यू जानते हैं आप एन ई के बराबर होता है, तो एन ई अपॉन टी हो जाएगा। <clears throat> आई की जगह रख दीजिए एट इंटू टेन की power minus three is equal to N हमें निकालना वन पॉइंट सिक्स इंटू टेन की power minus nineteen upon time कितना है टेन सेकेंड। ठीक है, <clears throat> या तो यहाँ पर सिंपल कर दो, इसे ऊपर ले जा रहा हूँ मैं, यहाँ से ख़त्म करके ये कितना हो जाएगा ट्वेंटी हो जाएगा, राइट। अब जब एन निकालोगे तो कितना हो जाएगा एट इंटू टेन की power minus three upon one point six into ten की पावर माइनस ट्वेंटी। माइनस ट्वेंटी के ऊपर ले जाओ, इसे हटाने के लिए टेन की मल्टीप्लाई कर दो, सिक्सटीन हो गया, कितना बचा माइनस का टू बचा यहाँ पर, ये टेन ख़त्म हो जाएगा। इसे ऊपर ले जाओ तो एट वन एट, एट टू ज़, यानी कि वन बाई टू इंटू अट्ठारह, मतलब ट्वेंटी प्लस का प्लस में से दोगे, यानी कि टेन की पावर एटीन बचेगा प्लस का, और ये हो जाएगा ज़ीरो पॉइंट फाइव, ठीक है, इंटू टेन की पावर एटीन, यानी कि फाइव इंटू टेन की पावर माइनस में पहुंचा सेवनटीन। है कोई ऐसा ऑप्शन? कहाँ गया क्वेश्चन? फाइव इंटू टेन की पावर सेवनटीन हैगा, ऑप्शन नंबर सेवन, ठीक है, ओ सेवन कह रहा हूँ सॉरी, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, फाइव इंटू टेन की पावर सेवनटीन ये आएगा इसका। अब क्वेश्चन नंबर एट थ्योरी का आता है which of the following element will require the highest energy take out of the electron from this. देखिए लेड गिवन है आपको, जर्मेनियम है, कार्बन है, सिलिकॉन है। तो कार्बन की ऑर्बिट दो ही है, टू और फोर, यानी कि सिक्स इलेक्ट्रॉन है, तो इसमें से इलेक्ट्रॉन को निकालना ज़्यादा टिपिकल होगा, बहुत ज़्यादा एनर्जी देनी पड़ेगी हमने, तो इसका राइट ऑप्शन है C. Question number, question number eight का राइट ऑप्शन है सी, और सी फॉर कार्बन, ठीक है। ऑप्शन का भी सी है और नहीं नहीं ऑप्शन सी नहीं है, ऑप्शन है बी, ऑप्शन है बी जिसमें आपका गिवन है कार्बन, ऑप्शन बी है कार्बन, मैंने लिख दिया। क्वेश्चन नंबर नाइन इसमें अलग है, नाइन को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन, ठीक है। Question number nine, question number nine, तो क्वेश्चन नंबर नाइन क्योंकि इसमें अलग है और वो क्या है आपको गिवन है, आर की वैल्यू गिवन है टेन ओम, ठीक है, वोल्ट की वैल्यू गिवन है सिक्स वोल्ट। आपसे पूछा गया पावर, पावर का फॉर्मूला होता है वी स्क्वायर अपॉन आर, तो कितना हो जाएगा six into six upon ten, यही है ना, six into six upon ten कितना आ जाएगा थर्टी सिक्स बाई टेन, यानी कि थ्री पॉइंट सिक्स वाट। तो इसका राइट ऑप्शन है नाइन का सी, और सी है थ्री पॉइंट सिक्स वाट, ठीक है, connected power supply source conductor is, ठीक है। उसके बाद में टेन वाला क्वेश्चन रिपीट है, इलेवन वाला भी रिपीट है, ट्वेल्व वाला रिपीट नहीं है। ये ऑप्शन नंबर बी वाले बच्चों को न्यूमेरिकल ज़्यादा दे दिए हैं, अ, मतलब ऑप्शन बी कह रहा हूँ, और सेट बी वालों को, सेट टू वालों को न्यूमेरिकल ज़्यादा दे दिए हैं, ठीक है, सेट टू वालों पर न्यूमेरिकल ज़्यादा आए हैं। तो question number twelve, question number twelve, question number twelve का ये है कि मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी पूछिए, वर्क फंक्शन दे रखा है, वेवलेंथ दे रखी है। तो देखिए काइनेटिक मैक्स मतलब उसका हमारा फॉर्मूला होता है ई इज इक्वल टू आपका क्या होता है kinetic energy plus work done. Total energy क्या होती है H nu is equal to kinetic energy plus work done. तो ये हमसे वर्क फंक्शन सॉरी, तो ये हमसे क्या पूछ रहे हैं, मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी पूछ रहे हैं साहब। तो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी जब आप निकालोगे तो H nu minus work function, ठीक है, ये H nu minus work function इसे, अ, इससे भी शो कर सकते हो, नोट लगा सकते हो यहाँ। अब यहाँ पर आपको वेवलेंथ गिवन है, कितनी गिवन है, वेवलेंथ है six six three nanometre, six six three nanometre, तो हो जाएगा six six three into ten की पावर माइनस नाइन मीटर। उसके बाद में एनर्जी भी, अ, वर्क फंक्शन भी गिवन है, तो वर्क फंक्शन डब्ल्यू नॉट कितना गिवन है, वो है one point five zero electron volt. तो पहले आप इसे जूल में कन्वर्ट करो, तो वन पॉइंट फाइव लिख लूँ, जीरो को मैंने हटा दिया, कोई दिक्कत नहीं है, इलेक्ट्रॉन की वैल्यू लिख दो बस, वन पॉइंट सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन, अब ये जूल में कन्वर्ट हो गया, ठीक है। बस अभी इसे रख दीजिए।
उसके बाद में यहाँ पर न्यू और चेंज कर लो। हमें पता है न्यू इज इक्वल टू कितना, सी इज इक्वल टू कितना होता है न्यू लैम्डा, तो न्यू इज इक्वल टू हो जाएगा कितना सी अपॉन लैम्डा, ठीक है, सी अपॉन लैम्डा ये यहाँ रख देंगे हम। तो काइनेटिक एनर्जी कितनी मिल जाएगी, H C upon lambda minus work function. अब एच की वैल्यू कितनी गिवन है आपको, पेपर में गिवन है आपको, शुरू में दे रखी है आपको six point six three into ten की power minus thirty four, speed of light three into ten power eight upon lambda कितना गिवन है ये six six three into ten की power minus nine minus W naught कितना गिवन है आपको one point five, one point five into one point six into ten power minus nineteen, ठीक है। ज़रा इसे सॉल्व करो, डेसिमल हटाओ, हंड्रेड के मल्टीप्लाई नीचे कर लो, इससे ये पूरा कैंसिल, ठीक है। ऊपर बचा आपका थ्री इंटू ये हो जाएगा दस में से दो यानी माइनस का सात, माइनस का सात ऊपर पहुंचा प्लस का हो जाएगा, तो टेन की power minus thirty four into ten की पावर एट इंटू टेन की पावर सेवन, ठीक है ना, प्लस का हो गया, ठीक। तो हो जाएगा थ्री इंटू सात सौ चौदह पंद्रह यानी कि फिफ्टीन, फिफ्टीन लेस करो इसमें से तो कितना आएगा फिफ्टीन लेस करने पर, बताओ ज़रा जल्दी से कितना आया फिफ्टीन लेस करने पर, अ, सात, अ, कितना आया यार, कर लो फिफ्टीन को लेस करो इसमें से नाइनटीन आएगा, टेन पावर माइनस नाइनटीन, सात पंद्रह, पंद्रह और चार, हाँ ये माइनस का नाइनटीन, ठीक है, minus one point five into one point six into ten power minus nineteen, तो माइनस नाइनटीन को अलग कॉमन ले लो तो ये हो जाएगा थ्री माइनस, ये कितना आएगा मल्टीप्लाई करना ज़रा, टू पॉइंट पंद्रह पंद्रह छः टू पॉइंट सिक्स कितना, two point six, two point four, ये आएगा आपका two point four into ten की पावर माइनस नाइनटीन जूल। अब जब इसे आप घटाओगे तो कितना मिला आपका zero point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन जूल। जब इसे इधर ले जाओगे तो हो जाएगा सिक्स इंटू टेन की power twenty joule, sorry eighteen, नहीं नहीं ट्वेंटी तो होगा माइनस में, माइनस में ट्वेंटी, माइनस का ये इधर एक और लेके माइनस होगा माइनस ट्वेंटी, तो सिक्स इंटू टेन की power minus twenty joule, right option है इसका बी। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का राइट ऑप्शन है बी और इसका आंसर है six into ten power minus twenty joule, ठीक है, ये इसका राइट ऑप्शन था, ठीक है। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन, रिपीटेड है, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन रिपीटेड नहीं है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन भी रिपीटेड है और असर्शन रीजन तीनों सेट में सेम है जिनका आंसर ए है, तीनों का ए है, ए ए ए, लेकिन क्वेश्चन नंबर फोर्टीन इसमें रिपीट नहीं है। तो फोर्टीन को देखते हैं, फोर्टीन में क्या है, Question number 14 set number 2 पर बात चल रही है ये। Set number two, set number two, set number two है ही, क्वेश्चन नंबर है 15। तो फिफ्टीन, फिफ्टीन नहीं सॉरी 14 है। क्वेश्चन नंबर 14, 14 में कहा गया है a ray of light wavelength 600 nanometre propagates from air into medium, if its wavelength in the medium become 400 nanometre. यानी कि एयर में कितनी है, एयर में या वैक्यूम में, अ, 600 नैनोमीटर है, मीडियम में 400 नैनोमीटर। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पूछा, सिंपल, सिंपल फॉर्मूला mu is equal to lambda vacuum और air upon lambda medium, medium समझ रहे हो। तो mu is equal to lambda आपको दे रखा है कितना, 600 नैनोमीटर, तो 600 इंटू टेन की पावर नाइन माइनस नाइन मीटर में बना लिया है। उसके बाद में कितना नीचे गिवन है 400 नैनोमीटर, तो 400 इंटू टेन की पावर माइनस नाइन ना भी बनाओ तो कोई बात नहीं है, चलेगा काम। टू जीरो से two zero cancel, mu is equal to कितना आएगा फोर वन ज़ा फोर, अ, कितना बचा टू, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, अ, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, तो फाइव आ गया वन पॉइंट फाइव। तो ऑप्शन नंबर, ऑप्शन नंबर सही है इसका बी, जिसका राइट है आंसर 1.5। ठीक है, चलिए ये आपका सेट नंबर बी भी सॉल्व हो जाता है, मतलब कि सेट नंबर 2, बी से मतलब समझो ना सेट नंबर 2। अब मैं लेता हूँ सेट नंबर 3। ठीक है, सेट नंबर 3 जल्दी दो, सेट नंबर 3। ठीक है, सेक्शन ए देख रहे हैं हम सेट नंबर 3 का। तो सेट नंबर 3 का जब सेक्शन ए देखेंगे उसके बाद में यहाँ पर है सेट नंबर 3। अब इसकी बात नहीं चल रही है, अब इसकी बात चल रही है। अब देखते हैं कि इसमें क्या है। तो देखिए पहला क्वेश्चन रिपीटेड है, सेम है, 1 आएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर 2 जो है वो इसमें अलग है, the energy of photon of wavelength this. तो देखिए कौन सा फॉर्मूला लगाएँगे आप, फॉर्मूला लगाएँगे E is equal to H nu, और जब न्यू करेंगे तो H C upon lambda. H कितना गिवन है six point six three into ten की power minus thirty four into three into ten की पावर एट अपॉन लैम्डा कितना गिवन है, लैम्डा है six six three nanometre, six six three into ten की पावर माइनस नाइन। डेसिमल हटाने के लिए 100 की मल्टीप्लाई कर दो, इससे ये कैंसिल। ठीक है, ऊपर कितना हो जाएगा थ्री इंटू टेन की power minus thirty four plus का एट, ये नीचे कितना बचा माइनस का सात, माइनस के सात को ऊपर लेके प्लस का सात हो गया टेन की पावर सेवन, तो इसे कैलकुलेट करोगे तो ये बचेगा थ्री इंटू टेन की पावर, अ, माइनस का नाइनटीन। ठीक है, माइनस का nineteen joule, three into ten की पावर माइनस नाइनटीन जूल, ये इसका राइट ऑप्शन है। ठीक है, तो question number two, question number two का, अ, कौन सा सही है, सी पार्ट सही है, सी, सी ऑप्शन सही है, थ्री इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन जूल।
उसके बाद में क्वेश्चन नंबर थ्री है, an electromagnetic wave is produce by a charge. देखिए इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जब भी जिस चार्ज से भी प्रोड्यूस होंगी वो चार्ज एसेलरेशन में होना चाहिए। बहुत बार आपको बताया था, ठीक है, याद भी होगा आपको। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का जो राइट ऑप्शन जाता है वो जाता है C, moving with an acceleration, moving, moving with an acceleration, moving with an acceleration. Question number four, four भी इसमें आसान है कि एक बैटरी लगाई है जिसमें मीटर है, करंट बंद हो जाता है, फ्लो होना पहले फ्लो हो रहा था बंद हो गया, तो ये क्या है, ऐसा कब हो सकता है? देखिए पी टाइप सेमीकंडक्टर में लगाएंगे करंट जाता रहेगा, इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर में भी, एन टाइप में भी। लेकिन अगर पी एन जंक्शन डायोड है तो एक बार वो फॉरवर्ड है एक बार रिवर्स है, तो इसमें थोड़ा आपको सोचना था। और क्वेश्चन नंबर फोर का जो राइट ऑप्शन है वो है आपका डी, यानी कि P N junction diode, P N junction, junction diode, ठीक है। बताया था आपको, कराया था सब, आप मेरी वीडियो जाकर देख सकते हैं, बहुत ज़्यादा कराए गए क्वेश्चन आए हैं और इसके लिए आपको भी धन्यवाद और मुझे भी शाबाशी, ठीक है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर फाइव रिपीटेड है, ठीक है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, इसे अभी देखते हैं हम, पहले हम लेते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन को, इसमें ज़्यादा टाइम लगेगा। सेवनटीन नहीं, सॉरी, क्वेश्चन नंबर सेवन को, क्वेश्चन नंबर सेवन को देखें। Question number seven, question number seven में क्या है, क्या पूछा गया आपसे? Electric dipole of dipole moment, dipole moment दे रखा है आपको P is equal to two into ten to power minus eight coulomb metre, ठीक है। Uniform electric field experience the torque, torque is is equal to दे रखा है सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस फोर न्यूटन मीटर, ठीक है। The magnitude of the electric field E बताना है हमें कितना होगा, तो आप जानते हैं P torque is equal to कितना होता है, टॉर्क इज इक्वल टू होता है पी ई साइन थीटा। लेकिन बात ये कर रहे हैं किसकी, आ, बात ये कर रहे हैं मैक्सिमम टॉर्क की, तो साइन कितना हो जाएगा यहाँ पे थीटा 90 डिग्री। तो सिंपल फॉर्मूला लगाए tau is equal to P E, और पूछना क्या है इलेक्ट्रिक फील्ड, तो इलेक्ट्रिक फील्ड कितना हो जाएगा टॉर्क, टॉर्क अपॉन पी, ठीक है। जब ये वैल्यू पुट करोगे आप, टॉर्क की वैल्यू कितनी है सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस फोर अपॉन पी की वैल्यू कितनी है टू इंटू टेन की पावर माइनस एट, तो कितने टाइम थ्री, तो थ्री इंटू ये ऊपर पहुंच गया टेन की पावर प्लस का फोर, ठीक है। Volt per metre electric field की यूनिट होती है ये, ठीक है। तो सेवन का जो राइट ऑप्शन जाता है वो ऑप्शन नंबर है सी और आंसर है ये, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर एट रिपीटेड है। Question number nine, question number nine में सिंपल फॉर्मूला दे रखा, कहीं नहीं जाना आपको, ये सिंपल फॉर्मूला गिवन है आपको, ठीक है। ये आया है आपके काइनेटिक एनर्जी पूछी गई है ये आ, मतलब न्यूक्लियस की जगह माइनस क्यू दे दिया बच्चों को कंफ्यूज करने के लिए, और इलेक्ट्रॉन बाहर घूम रहा है, ये वो वाला फॉर्मूला लगेगा आपका। और जब उस वाले फॉर्मूले को लगाओगे आप तो काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला होता है आ, कितना होता है, E square upon eight pi epsilon naught R, ये होता है। लेकिन अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, ए स्क्वायर की जगह एक चार्ज है आपका कैपिटल क्यू, एक चार्ज है small Q upon eight pi epsilon naught, और आर की जगह पर गिवन है आपको ए, है ना, ए गिवन है। तो ये इसका राइट ऑप्शन होता है, जो कि क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर नाइन का ऑप्शन नंबर बी सही है, ठीक है, option number B, question number nine का ऑप्शन नंबर बी, ठीक। उसके बाद में टेन वाला रिपीटेड है, more stable nucleus than the neighbours, ठीक है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर ग्यारह यानी कि क्वेश्चन नंबर इलेवन कुछ अलग दिया है, ठीक, इसे देख लीजिए ज़रा। यानी कि मुझे ऐसा लग रहा है कि सेट वन वाले बच्चे ज़्यादा फ़ायदे में रहे, सेट वन के जो एम सी क्यूज़ है वो ज़्यादा आसान थे, इसमें ज़्यादा दे रखे हैं आपको सॉल्व करने वाले सेट थ्री में। इलेवन वाले में पूछा गया है, तो देखो मैं सिंपल बता रहा हूँ, इसमें फॉर्मूला लगेगा I is equal to D Q over D T. जब आप डी क्यू निकालोगे तो आई इंटू डी टी, क्योंकि टाइम के फंक्शन में करंट की वैल्यू को दे रखा है, ठीक है, सिक्सटी। तो यहाँ से इंटीग्रेट कर देंगे बोथ साइड, यहाँ पर आ जाएंगे इंडिकेशन। आई की जो वैल्यू गिवन है वो आपको गिवन है सिक्सटी, तो यहाँ पर रख दोगे सिक्सटी इंटू डी टी, और लिमिट दे रखी है आपको जीरो से थ्री, तो जीरो टू थ्री, तो ये हो जाएगा सिक्स तो बाहर आ जाएगा, टी का करोगे तो कितना हो जाएगा T square by two, zero to three, तो ये हो जाएगा सिक्स, थ्री थ्री से nine by two minus zero, ठीक है। तो जब इसे करोगे six into nine by two three time and nine, nine three ज़ा ट्वेंटी सेवन, तो ट्वेंटी सेवन यूनिट क्योंकि मिली कूलाम है तो आप भी मिली कूलाम ही लगा दीजिए, ट्वेंटी सेवन मिली कूलाम, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व जो गिवन है इसमें, इसमें थोड़ी सी ट्रिक खेल दी है इन्होंने, थोड़ी सी ट्रिक खेल दी है। अब उस ट्रिक को देखते हैं कि वो ट्रिक इन्होंने क्या खेली है, ठीक है। <laughs> मुझे हंसी आई थी जब मैं इसे सॉल्व कर रहा था कि बताइए बच्चों को कितना घुमाया गया इसमें। एक लाइट ट्रेवल कर रही है बारह मीटर, कितनी देर में, सिक्सटी नैनो सेकेंड में वो कर रही है, उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पूछा है। तो refractive index mu is equal to C upon V होता है, तो सी तो आपको पता है simple three into ten to power eight metre per second, तो वी निकालना, वी इज इक्वल टू कितना होगा, velocity is equal to displacement upon time, speed is equal to distance upon time. तो डिस्टेंस गिवन है इसमें आपको कितना, बारह मीटर, ठीक है। टाइम कितना गिवन है, सिक्सटी नैनो सेकेंड, यानी कि सिक्सटी इंटू टेन की पावर माइनस नाइन, इसे ऊपर ले जाओ तो ट्वेल्व इंटू टेन की पावर नाइन हो गया अपॉन सिक्सटी, बारह पंजे साठ, one by five into ten की पावर नाइन, कितना बचा, पॉइंट टू, ठीक है, इंटू टेन की पावर नाइन, यानी कि टू इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड। इसे रख दीजिए इसमें, इस वाले फॉर्मूले में रख दो, तो सी की वैल्यू थ्री इंटू टेन की पावर एट अपॉन इसकी वैल्यू कितनी आ गई, टू इंटू टेन की पावर एट, वी की जो वैल्यू आई तो कितना आया आपके पास में one point five, one point five. तो म्यू की जो वैल्यू आएगी वन पॉइंट फाइव। क्वेश्चन नंबर बारह का ऑप्शन नंबर कौन सा सही है, बी, और इसका क्या आंसर है वन पॉइंट फाइव जीरो या वन पॉइंट फाइव, बात एक ही है, ठीक है। ओके, क्वेश्चन नंबर थर्टीन रिपीट है, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन रिपीट है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन रिपीट है, और असर्शन रीजन तो सब में सेम है ही। तो ये सारे क्वेश्चन हमारे हो जाते हैं। फिफ्टीन भी रिपीटेड था और असर्शन और रीज़न इसमें सब में सेम है, सेट वन में, सेट टू में, सेट थ्री में, सब में सेम है। अब इसका एक क्वेश्चन रह गया था और वो कौन सा क्वेश्चन था, क्वेश्चन नंबर कौन सा था वो, हाँ क्वेश्चन नंबर सिक्स। सिक्स में ये गिवन है आपको कि question number six, question number six में आपको गिवन है रेडियस, यानी कि क्वेश्चन नंबर सिक्स, सिक्स में गिवन है थर्टीन एक्स ट्वेंटी सेवन की जो रेडियस है, न्यूक्लियस की रेडियस वो आर है, ठीक है। तो thirty fifty three Y one twenty five की जो रेडियस है आर डैश वो कितनी होगी। तो देखो इसमें बस कंफ्यूज किया गया, करना कुछ नहीं है, सिंपल क्वेश्चन है, बस थोड़ा सा दिमाग लगाओ। हमारा फॉर्मूला होता है R is equal to R naught A की power one by three radius का। अब यहाँ से इन्होंने बता दिया कि आर रेडियस है, आर मान ली हमने इसकी रेडियस, ये हो गया आर नॉट, ए कितना है इसका एटॉमिक नंबर ट्वेंटी सेवन की पावर वन बाई थ्री। तो जब आप इसे करोगे तो आर नॉट ट्वेंटी सेवन किसका क्यूब होता है, थ्री का, और इसकी पावर वन बाई थ्री, ये कैंसिल, तो कितना आ गया थ्री are not. जब आप निकालोगे ये आर डैश, तो आर डैश की वैल्यू जब आप कैलकुलेट करोगे तो ये हो जाएगा आर नॉट और वन ट्वेंटी फाइव की पावर वन बाई थ्री, तो ये हो जाएगा are not one twenty five किसका क्यूब होता है, फाइव का, फाइव फाइव से ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव फाइव ये ठीक है, उसके बाद में थ्री, इससे ये कैंसिल हो जाएगा तो कितना बच जाएगा फाइव are not. अब आपको यहाँ से are not की वैल्यू निकालनी है, तो are not की वैल्यू कितनी है, R by three, R by three, ठीक है। अब इस वैल्यू को यहाँ रख देनी है आपको आर डैश में, इसमें तो हो जाएगा फाइव इंटू are not की वैल्यू कितनी निकाली आपने, आर बाई थ्री, तो कितना आ गया five upon three R, five upon three R. तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का ऑप्शन नंबर ए सही है, जिसकी वैल्यू है five upon five upon three R, ये इसका राइट ऑप्शन है। फिर मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you very much, good bye, see you again. और मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ में शेयर करें, लाइक करें। See you again, good bye, फिर मैं मिलता हूँ, ओके।